हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LearningNeed पर। और जैसा कि आपको पता है कि डेली सुबह आपकी इंग्लिश की क्लास जो होती है, परसों मैंने आपसे कहा था कि कल या परसों में मैं आपका एक टेस्ट लेने वाली हूँ, यानी कि जो हमने क्वेश्चंस ऑलरेडी कर रखे हैं उसका एक टेस्ट सीरीज़ आपके लिए रहेगा कि पढ़ी हुई चीज़ें आपको कितनी याद हैं, कितना आप आंखों के आगे देखे प्रश्न को क्विकली कर पाते हैं, क्योंकि यही एक उद्देश्य है प्रैक्टिस कराने का इतना ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के साथ कि मिलते जुलते प्रश्न अगर एग्ज़ाम में आते हैं तो आप बेहतरीन तरीके से उसे सॉल्व कर पाएँ। तो अपनी क्षमता को पहचानने के लिए आज आपको टेस्ट देना है और रेडी हो जाइए। तीस प्रश्नों की सीरीज़ रहेगी, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि ये सारे प्रश्नों का एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी कराया जा चुका है। जिन लोगों ने मिस कर दिया है तो आप प्रीवियस क्लासेस ज़रूर अटैम्प्ट कर लीजिएगा, प्रीवियस सेट्स जो है वो अटैम्प्ट कर लीजिएगा, उसमें एक्सप्लेनेशन के साथ आपको ये सारे क्वेश्चंस, बल्कि इससे भी कहीं ज़्यादा क्वेश्चंस मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन, आज का test. A sentence which is made up of two or more blank clauses is called a compound sentence. दो या दो से अधिक कैसे क्लॉज को मिला के कंपाउंड सेंटेंस बनता है? कोऑर्डिनेट, मेन, सबऑर्डिनेट या फिर दोनों। तो कंपाउंड सेंटेंस जो है वो कोऑर्डिनेट क्लॉजेस को मिला के बनता है। सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है किसमें? आपका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में एक प्रिंसिपल क्लॉज होता है और एक कॉम्प्लेक्स सॉरी सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है। कहा था मैंने एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन नहीं रहेगा, बट थोड़ा थोड़ा कर दे रही हूँ। तो नेक्स्ट देख लेते हैं। A complex sentence is one which consist of one principal clause and one or more blank clauses. अभी जस्ट मैंने जो चीज़ समझाई है वही यहाँ पे पूछा है कि एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में एक प्रिंसिपल क्लॉज होता है और एक या एक से अधिक कौन से क्लॉज होते हैं, मेन, कोऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट या none of these. So correct answer हो जाता है इसके लिए आपका सबऑर्डिनेट, अभी मैंने बताया था। Which of these is or are subordinating conjunction? Subordinating conjunction इनमें से कौन सा है? सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन का मतलब हो गया कि प्रिंसिपल क्लॉज को सबऑर्डिनेट क्लॉज से जोड़ने के लिए कौन सा कंजक्शन इनमें से यूज़ होता है? Because, so that, till, all of these. जिन लोगों को सबऑर्डिनेट क्लॉज का अर्थ ही नहीं पता है उन्हें मैं बता दूं कि आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि जैसे जो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होते हैं जिसको आप आश्रित उपवाक्य कहते हैं ना हिंदी में, वही चीज़ है सबऑर्डिनेट क्लॉज, जो कि प्रिंसिपल क्लॉज पे निर्भर होता है। अलग से यूज करने पे उनका बहुत अच्छा सेंस नहीं निकल पाता, बहुत कंप्लीट सेंस नहीं निकल पाता। तो ये सारे ही जो हैं वो सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन हैं। A large area of sea that is partially surrounded by land is called what? Groom, gulf, helm, host.
एक बड़ा एरिया समुद्र का जो कि कुछ हिस्सों से, ज़मीन से यानी कि लैंड से, भूमि से घिरा रहता है, थोड़ा बहुत कुछ कुछ हिस्सों में, वो कहलाता है गल्फ, या जिसको आप खाड़ी कह सकते हैं। A place of shelter for ships, फटाफट से देख लीजिए, जो जहाज़ होती है पानी की, ठीक है, वो जहाँ खड़ी की जाती है, उनका, उनके रहने के लिए जो स्थान बनाया जाता है वो क्या कहलाता है? Harbour, heart, hawker, herd. So correct answer यहाँ पे हो जाता है आपका option number A, harbour. Next देख लेते हैं। Identify the sentence God made a mountain and man made a computer. किस तरह का सेंटेंस है ये? सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ पे एंड लगा है जो कि एक कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है। दोनों सेंटेंस का अपना एक अर्थ निकल कर आ रहा है कि गॉड मेड अ माउंटेन, अकेले भी यूज़ करेंगे तो सही अर्थ निकलेगा। मैन मेड अ Computer, ये भी एक इंडिपेंडेंट अपने आप में पूरा वाक्य है, इसको भी अलग से कहीं लिखेंगे तो भी इसका कुछ ना कुछ सेंस निकल रहा है। तो इस तरह के सेंटेंस कंपाउंड सेंटेंस होते हैं। Neelam will say breakfast is ready, indirect narration में चेंज करना है। Neelam will say that breakfast is ready, Neelam said that breakfast is ready, Neelam will says that breakfast is ready, या इनमें से कोई नहीं। काफ़ी आसान है। बेसिक अगर जानकारी है टेंस की, ग्रामर की जो अभी है, तो आप ये कर लेंगे। देखिए जब विल लगा है, जब हमारा रिपोर्टिंग वर्ब जो होता है वो फ्यूचर टेंस में होता है तो कोई भी परिवर्तन टेंस का नहीं होता है। तो Neelam will say that breakfast is ready, यही सही आंसर हो जाएगा। सिर्फ यही जो कॉमा और इन्वर्टर कॉमा वगैरह लगा रहता है वही हट जाता है, उसकी जगह दैट लग जाता है और कोई चेंज नहीं होता है। A dog used for hunting, एक डॉग जिसको हंटिंग के लिए, शिकार के लिए यूज़ किया जाता है। होम्योपैथ, ज्यूरर, ज्यूरी, इनमें से कोई नहीं। सो करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाता है आपका option number B, juror. Move to the next question. Which of these is our coordinating conjunction? And, but, only, all of these. And, but, only, all of these. तो यहाँ पे अभी मैंने आपको कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन समझाया कि जो दो कोऑर्डिनेट क्लॉज को जोड़ते हैं, कंपाउंड सेंटेंस में यूज़ किए जाते हैं, वो कंजक्शन। तो यहाँ पे all of these correct answer हो जाता है।
Sorry sorry it's and not all of this, ठीक है, इट्स एंड। नेक्स्ट देखते हैं, सिनोनिम ऑफ बटालियन। बटालियन का समानार्थी बताना है। इन्फ्लेमेशन, एक्सटेम्पोर, कंपनी, रेजिमेंट। सेना दल जो होती है उसी को कहते हैं बेसिकली बटालियन। रेजिमेंट इसका जो है वो करेक्ट आंसर हो जाता है आपका option number D. One who eats too much, एक व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा खाता हो। Emetic, spinster, gluten, fleet. Option सभी अच्छे हैं, आपको कुछ नया नया वर्ड मिलता है यहाँ देखने के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन के लिए वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी, ग्लूटन, ठीक है। Move to the next question. We can convert a simple sentence into a compound sentence by expanding a word or phrase into a blank. हम एक सिंपल सेंटेंस को कंपाउंड सेंटेंस में बदल सकते हैं, कैसे? किसी शब्द या फ्रेज को एक्सपेंड करके, किसमें किसमें एक्सपेंड करके, चलिए देख लेते हैं। तो क्योंकि हमें कंपाउंड सेंटेंस बनाना है तो हमें कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज में ही तो परिवर्तित करना होगा। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, बार बार वही चीज़ समझा रही हूँ मैं, है ना। Climbing up the tree he plucked some mangoes, इसे कंपाउंड सेंटेंस में बदल के दिखाइए अब। He climbed up the tree and plucked some mangoes, he climbed up the tree and plucked some mangoes, he climbed up the tree and plucked some mangoes, none of these. ध्यान रखिएगा, टेंस नहीं बदलना चाहिए, अर्थ नहीं बदलना चाहिए, सिर्फ स्ट्रक्चर चेंज होना चाहिए। वो सिंपल से क्या हो जाना चाहिए आपका, कंपाउंड में चेंज हो जाना चाहिए। तो पास्ट टेंस की बात हो रही है, ही प्लग्ड सम मैंगोस, तो he climbed up the tree and plucked some mangoes, ये सही आंसर हो जाता है कि वो पेड़ पर चढ़ा और उसने कुछ आम तोड़े, एंड लगा दिया कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, तो बन गया ये क्या आपका कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज। कितना भी कह ले कि नहीं एक्सप्लेन करेंगे, वो आदत में है, एक्सप्लेन कर रहे हैं आपके लिए बेनिफिशियल है, तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए सभी लोग। A thing which can easily be broken, वो वस्तु जो ईजिली टूट जाए, आसानी से टूट जाए। Century, fragile, tourist, none of these, काफ़ी ईजी ऑप्शंस हैं। ओके, तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा, फ्रेजल हो जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, a person who does sorry who goes for a long walk in the country, वे व्यक्ति जो बहुत लंबी मतलब यात्रा, जिसको पद यात्रा कहते हैं, पद यात्रा पे गया हो देश में, उसे क्या कहेंगे? Hiker, host, jury, larva.
करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका option number A, hiker. Which one is not synonym of hereditary? कौन जो है आपका हेरिडेटरी का मतलब होता है अनुवांशिकता जिसे आप कह सकते हैं, इसका समानार्थी नहीं है। एंसेस्ट्रल, जेनेटिक, जर्मिसाइड, इनहेरिटेड। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा जर्मिसाइड नहीं है। जर्मिसाइड मतलब कीटनाशक वगैरह होता है, तो ये नहीं है। A swelling part of a body, किसी भी शरीर के किसी भी हिस्से में जब सूजन आ जाती है तो सूजन को बेसिकली हम लोग हिंदी में सूजन ही कहते हैं, इंग्लिश में क्या कहेंगे? Inflammation, extempore, cardiologist, neurologist. So correct answer यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, इन्फ्लेमेशन। ठीक है, बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। The teacher praised the boy for his dedication. The boy is dedicated and the teacher praised him. The boy was dedicated and the teacher praised him. The boy was dedicated so the teacher praised him. None of these. The teacher praised the boy for his dedication. तो हम इसको जब ये सिंपल सेंटेंस है हम इसे परिवर्तित कर रहे हैं तो the boy is dedicated and the teacher praised नहीं, हम यहाँ पे एक रीज़न हमको बताना पड़ेगा, हम इसे कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में चेंज करेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा कि द बॉय वॉज डेडिकेटेड, क्योंकि लड़का डेडिकेटेड था इसलिए टीचर ने उसकी तारीफ़ की। ठीक है, और ऐसा बोले कि लड़का डेडिकेटेड था और टीचर ने उसकी तारीफ़ की, बिल्कुल अलग-अलग बात हो जाती है। लेकिन टीचर ने तारीफ़ क्यों की? क्योंकि लड़का डेडिकेटेड था। क्यों वाली फीलिंग आ रही है ना, एक रीज़न आ रहा है ना, कारण आ रहा है। जहाँ पे भी कारण आ रहा है तो आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में ही चेंज करना है। सिनोनिम ऑफ अलर्ट, अलर्ट का समानार्थी क्या हो जाता है? Quick, prompt, cautious, all of these. सारे ही हो जाएंगे, बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। पहले भी करा, ये सारे ही प्रश्न मैंने कराए हैं, वहीं से पिक किए हैं सिर्फ टेस्ट के लिए कि कितना आपको याद है। अ रिमाइंडर ऑफ समथिंग, किसी भी चीज़ का एक रिमाइंडर जो होता है, जो उसको याद दिलाता है उस चीज़ की, वो क्या कहलाता है? मोमेंटो, ऑप्टिमिस्ट, पैसिमिज्म या फिर बोथ ए एंड बी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे जो हो जाएगा a reminder of something memento कहलाता है, जो किसी मोमेंट की याद दिलाता है। Synonym of antipathy, unconditional, extempore, disgust है, एंटीसेप्टिक।
तो एंटीपैथी का मतलब जो होता है वो होता है घृणा, ठीक है। तो घृणा होता है तो इसका सही आंसर सिनोनिम समानार्थी डिस्गस्ट होता है, डिस्गस्टिंग, बहुत ही घृणित होकर जब बोलते हैं ऐसा किसी चीज़ को। तो I said to her do be regular and punctual, change into indirect narration. इसको इनडायरेक्ट नरेशन में बदलना है। मैंने उससे कहा कि रेगुलर हो और पंक्चुअल हो। अब डू लगाया है ना, जब किसी भी ऑलरेडी हम वर्ब लिख रहे हैं उसके पहले भी हम डू लगा रहे हैं तो इसका अर्थ होता है कि हम उसको फोर्सफुली कह रहे हैं या कह सकते हैं थोड़ा सा स्पेशल अटेंशन देते हुए कह रहे हैं, ध्यान देने के लिए कह रहे हैं उस चीज़ पे specially. I requested her to be regular और punctual, I advised her to be regular और punctual, I told her to be regular and punctual, all of these. बहुत ही ये अच्छा प्रश्न है <laughs> क्योंकि सब कुछ सेम है, सिर्फ एक में रिक्वेस्टेड है, एक में एडवाइज्ड है और एक में टोल्ड है। अब देखिए यहाँ पे क्योंकि सेंस ये आता है कि हो सकता है मैंने किसी किसी रिक्वेस्ट की हो कि प्लीज़ यार, जैसे मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ डू सब्सक्राइब, है ना, डू सब्सक्राइब माय चैनल, तो वो ऐसा तो नहीं कि फोर्सफुली कह रहे हैं या एडवाइस दे रहे हैं, वो तो हम रिक्वेस्ट करें। किसी को एडवाइस देने के लिए भी हम कह सकते हैं डू का यूज़ करके कि प्लीज़ डू दैट, है ना। तो कुल मिला के रिक्वेस्टेड भी सही है, एडवाइज्ड भी सही है, टोल्ड भी सही है, तो हम ऑल ऑफ दीज लगा सकते हैं। वो कंडीशन पे डिपेंड करता है कि अगला किस सेंस में बोल रहा है, किस सिचुएशन पे बोल रहा है। Lata said to me shut the door will you, shut the door will you. Lata requested me to shut the door if I could. Lata told me to shut the door. Lata ordered me to shut the door. Lata requested me to shut the door. तो यहाँ पे लता ने मुझसे क्या कहा कि दरवाज़ा बंद करो, फिर उसने एक ऐड कर दिया उसमें दो वर्ड कि क्या तुम करोगी, प्लीज़ कर दोगे, मतलब प्लीज़ वर्ड यहाँ लिखा नहीं है लेकिन सेंस तो वही आ जाएगा। किसी हम किसी कहते हैं आ, क्या मेरे लिए एक गिलास पानी ला दोगे, तो मतलब एक तरह से वो रिक्वेस्ट वाली भावना आ रही है ना, आ रही कि नहीं, तो बस वही चीज़ है यहाँ पे। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। Lata requested me to shut the door if I could, अगर मैं कर सकूँ तो, मतलब कि फोर्सफुली नहीं कहा जा रहा है, ऑर्डर नहीं दिया जा रहा है, विल यू लगाने की वजह से यहाँ पे रिक्वेस्ट वाली भावना आ गई है। The father said Mohan you are getting naughty. ठीक है, पिता ने कहा मोहन तुम बहुत शैतान होते जा रहे हो। बताइए इसको इनडायरेक्ट नरेशन में। The father warned Mohan that he was getting naughty. The father told Mohan that he was getting naughty. दोनों सही हो सकते हैं या दोनों गलत हैं।
सब कुछ सही सेम है, एक में बस वार्न लिखा है, एक में टोल्ड लिखा है। तो देखिए दोनों सही हो सकते हैं, ठीक है। आपके ऑप्शन में अगर इनमें से कोई एक आता है तो वो भी सही होगा। क्यों? अगर पिता, यहाँ पे ये सेंस नहीं समझ में आ रहा है कि पिता ने गुस्से में कहा है, वार्निंग करेगी, मोहन तुम बहुत ही कुछ ज़्यादा शैतान होते जा रहे हो, इस फीलिंग के साथ कहा तो वार्निंग हो गई, ठीक है, एक तरह से कह सकते हैं कि हाँ। और अगर नॉर्मली बता रहे हैं खुश वाली फीलिंग से साथ मोहन, मोहन तुम कुछ ज़्यादा ही शैतान होते जा रहे हो, तो मतलब बता रहे हैं, ठीक है, मोहन को तो पता नहीं कि वो कितना शैतान होते जा रहे हैं। दोनों ही अपनी जगह पे सही हैं, आपके ऑप्शन में कोई एक ही आएगा। A written outline of a play, opera और मूवी is called what? कोई भी नाटक है, कोई मूवी है, ओपेरा है, ठीक है, ओपेरा क्या होता है, गीत नाट्य जिसे कहते हैं वो होता है। तो उसका जो रिटन आउटलाइन एक होता है, लिखा, लिखित में लिखा जाता है सारी चीज़ें, वो क्या कहलाता है? Scenario, extempore, orthopaedist, antiseptic. Options बहुत कंफ्यूज करने वाले नहीं हैं, बहुत ही सिंपल सिंपल ऑप्शंस है। थोड़ा सा लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा। Exam Dose पे क्लासेस शुरू गई, हो गई हैं, अभी उसका नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, देख लीजिएगा। सेनेरियो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। A word that is the same in sound as other but different in meaning. एक शब्द जो कि दूसरे से सुनने में तो सेम लगे पर उसका अर्थ जो है वो अलग निकले, क्या कहलाता है? जुंटा, पैट्रियट, हॉरिजन, होमोनीम। सुनने में सेम साउंड करे लेकिन अर्थ अलग हो, वो कहलाते हैं homonyms. A medicine which induced vomiting, एक ऐसी मेडिसिन, ठीक है, जिससे मतलब वॉमिट कराई जाती है, वो दवाई खा लो ताकि वॉमिटिंग आए, रुकती नहीं है, रोकने वाली की यहाँ बात नहीं हो रही है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाता है एमेटिक, इसका सही answer. I blank it, I believe it, I am believing it, I believing it, all can be correct, यानी सभी सही हो सकते हैं। सो आई के साथ बेसिकली जब हम लगाते हैं कुछ भी, हमें प्रेजेंट टेंस की भी बात करनी होती है, जैसे वर्तमान में मैं, मैं तुम पर विश्वास करती हूँ, फॉर एग्जांपल मैं तुम पर विश्वास करती हूँ, तो वर्तमान में मैं विश्वास तो कर रही हूँ ना, लेकिन उसके लिए क्या हम ये नहीं यूज़ करेंगे कि हम कॉन्टिन्यूस टेंस का जो है हेल्पिंग वर्ब लगा लें और I N G भी ऐड कर लें, फोर्थ फॉर्म होती है I N G वाली, ठीक है, प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं इसको, समझ में आ रहा है, जिसमें I N G लगा रहता है वर्ब में वो प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म कहलाती है, या नॉर्मली जो हम फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म पढ़ते हैं तो ये फोर्थ फॉर्म होती है, ठीक है, तो ये हम नहीं यूज़ करते। I trust you मतलब मैं तुम पे विश्वास करती हूँ, यानी कि सिंपल ही फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ करते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है। She told me a story, change into passive voice. She told me a story, I was told a story, a story was told to me. Both A and B and none of these.
तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे हर वगैरह यूज़ ही नहीं किया गया है कहीं पर भी। She told me story, उसने मुझे एक कहानी सुनाई। यहाँ पे अपने आप को यहाँ पे पैसिव वॉइस में ज़्यादा महत्व दिया गया है, किसके द्वारा सुनाई गई इसका कोई भी जिक्र नहीं किया गया है और ये भी सही है, कोई गलत यहाँ पे नहीं है, दोनों ही सही हो जाते हैं। क्योंकि देख लीजिए, थोड़ा समझ लीजिए, एक जगह मी को ऑब्जेक्ट मान के आई पहले लगा दिया गया है, एक जगह अ स्टोरी को मेन मान के यहाँ लगा दिया गया है और दोनों ही सही है। हर का यहाँ पे जिक्र ही क्योंकि नहीं किया गया है, तो इस एक तरह से सी को हटा के यहाँ पे मी और ए स्टोरी को ही मेन माना गया है। I know him as well as you do, change into comparative degree. You do not know him better than I do, you know him better than I do. देखिए ध्यान रखिएगा, अर्थ परिवर्तन ना होने पाए। अब सेंटेंस में कह रहा है I know him as well as you do, यानी कि जितने अच्छे से उसे तुम जानते हो उतने ही अच्छे से उसे मैं भी जानता हूँ। ठीक है, कोई कम ज़्यादा नहीं है, जितना तुम जानते हो उतने हम भी जानते हैं। आ रहा है समझ में? अब कंपेरेटिव डिग्री भी चेंज करेंगे तो डिग्री लग जानी चाहिए, एडजेक्टिव जो है वो कंपेरेटिव डिग्री का लग जाना चाहिए, लेकिन अर्थ वही निकलना चाहिए कि हम दोनों इक्वली जानते हैं एक दूसरे, मतलब उसको जिसको भी बारे में बात हो रही है। तो देखिएगा कौन सा सही होगा। यहाँ पे तो बोल रहा है you do not know him, तुम नहीं जानते उतने अच्छे से जितना अच्छे से मैं जानता हूँ, तो गलत हो गया, अर्थ बदल रहा। You know him better than I do, तुम उसे जितना अच्छे से मैं जानता हूँ उससे ज़्यादा अच्छे से जानते हो, ये भी गलत हो जा रहा है। You do know him better than I do, you do know him better than I do, यहाँ पे भी ये चीज़ है कि तुम जो है उसे ज़्यादा बेहतर जान रहे हो जितना मैं जानता हूँ उससे। हर जगह ये चीज़ आ रहा है ना, कहीं ना कहीं अपने आप को दर्शाया जा रहा है, कहीं दूसरे को दर्शाया जा रहा है कि वो ज़्यादा अच्छे से जानता है। तो नन ऑफ दीज पे लगाइए, आगे बढ़ जाइए। आगे कुछ नहीं है क्योंकि आपके तीस प्रश्न कंप्लीट हो चुके हैं। आगे है लाइक करना, शेयर करना और ये सब्सक्राइब करना, तो इसको कर दीजिए फटाफट से। डेली दस बजे हमारी क्लास चलती है, Exam Dose पे छः बजे ई वी एस की क्लास चल रही है, शाम को पाँच बजे LearningNeed पर ही ई वी एस की थ्योरी क्लास चल रही है और संस्कृत की क्लास जो है वो आज से आपकी इंक्रीज़ होने वाली है। So I just hope you like the class. If you like don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching, keep studying and bye bye.